Pawan singh कहीं ना कहीं आजकल भोजपुरी इंडस्ट्री से दूर होते हुए दिखाई दे रहे हैं और खासकर गानों से अधिकतर। अब इसको लेकर कई सारे कयास लगाए जा रहे हैं कि Pawan singh कामचोर हो गए हैं, सुस्त हो गए हैं और न जाने क्या क्या। पर भैया हकीकत यहाँ कुछ और है और क्या है वो बताएंगे आपको प्रूफ के साथ। तब तक वीडियो को लाइक जरूर करना। Pawan singh साल 2017 में जब बीजेपी ज्वाइन किए तब से ही राजनीति में बीजेपी के तरफ से कई बार प्रचार प्रसार करते दिखाई दिए हैं, कई बार रैलियों में भी भाग लेते हुए दिखाई दिए हैं और कई बार नरेंद्र मोदी जी, नितिन गडकरी जी और योगी आदित्यनाथ जी जैसे बीजेपी के बड़े नेताओं के साथ भी दिखे हैं। अभी फिलहाल दिनेश लाल यादव जी को आजमगढ़ में विजयी बनाने में कहीं ना कहीं आधा श्रेय Pawan singh को ही दिया जा रहा है और जिस बात की पुष्टि दिनेश लाल यादव ने अपने एक पोस्ट के माध्यम से भी की है। तो क्या राजनीति में बढ़ते Pawan singh के कदम यह इशारा कर रहे हैं कि Pawan singh भी अगले साल बीजेपी के तरफ से चुनाव लड़ सकते हैं? तो जी हाँ, ये बात पूरी तरह से सत्य है कि रवि किशन, मनोज तिवारी और निरहुआ जैसे भोजपुरी के तीन सुपरस्टार कलाकारों के बाद संसद में मौजूदगी अब चौथी एंट्री Pawan singh की होने वाली है। और इस बात की पुष्टि यूपी के सबसे बड़े चैनल यूपी तक में एक इंटरव्यू के दौरान दिनेश लाल यादव जी ने कल बोला है। क्लिप देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर।
भोजपुरी इंडस्ट्री से अब आपके बाद बीजेपी की अगली पसंद कौन हो सकता है? चर्चाएं तो होती होंगी।
Pawan singh, Pawan singh जी हमारे जो भाई हैं वो बहुत ही बड़े कलाकार हैं, उनको पूरी दुनिया जानती है और जहाँ भी भोजपुरी का कुछ अगर गाना बजता है तो Pawan singh जी का गाना बजता है। तो मुझे लगता है कि अगला हम लोग अपने भाई को लेके आएंगे, Pawan singh को लेके आएंगे।
Pawan singh के इतर चर्चा आम्रपाली दुबे की भी है, जो आजमगढ़ में लगातार निरहुआ के साथ दिखी हैं और तो और उन्होंने हाल ही में निरहुआ के साथ सीएम योगी आदित्यनाथ से भी मुलाकात की थी।